Good morning children, how are you all? Hope you all are fine. Children, today I am going to teach you use of that in English. बच्चों, आज हम लोग use of that पढ़ेंगे. कहां हम लोग that का use करते हैं? पिछले वीडियो में मैंने आपको पढ़ाया था use of this. This use करते हैं, हम उन things के लिए जो हमारे बहुत पास होते हैं, जिसको हम अपने हांड से टच कर सकते हैं, उसके साथ हम this use करते हैं. Things which are very near to us, which we can touch by our hands, in that we use a this. हम लोग उसमें this use करते हैं, जो बहुत पास होते हैं. और that हम लोग use करते हैं, things which is very far from us, which we cannot touch from our hands. तो बच्चों जो things जो होते हैं, जो भी चीज जो हमारे बहुत दूर होते हैं, हमसे बहुत दूर होते हैं, जिसको हम अपने हाथ से टच ही नहीं कर सकते हैं, छू नहीं सकते हैं, तो उसमें हम लोग that लगाते हैं. दिसका मतलब यह होता है, और that का मतलब वो होता है. जैसे आपके बच्चों आपके घर में एक fan तो होगा, fan उपर में जो fan लगा रहता है, ceiling fan, वो आपसे बहुत दूर हैं ना, क्या आप उसको touch कर सकते हैं? नहीं ना, तो उसको हम लोग कैसे बोलेंगे? that is a fan, वो एक पंका है. तो बच्चों यहाँ पर मैंने कुछ examples दिये हैं आपको, आज मैं कहाँ पर हम लोग use of that करते हैं, वो आज हम लोग पढ़ेंगे. सबसे first में आप देखिए, यह क्या है? dash is a fish, यह जो fish है, यह हम लोग से बहुत दूर है. इतना दूर है कि इसको हम लोग touch नहीं कर सकते हैं. तो इसके साथ हम लोग क्या लगाएंगे? that लगाएंगे न, क्या right करेंगे? that, t, h, a, t, that. इसको क्या पढ़ेंगे? that is a fish, वो एक मचली है. मचली कहाँ है? दूर है न, पास में नहीं नहीं है, उसको हम लोग touch नहीं न कर सकते हैं, तो इसके साथ हम लोग क्या लगाएंगे? that लगाएंगे. now, next, number second, dash is a tree. यह जो पेर आप देख रहे हैं, यह बहुत दूर में हैं हम लोग से, बहुत दूर है न, तो इसके साथ में हम लोग क्या लगाएंगे? that, तो यहाँ पर क्या write करेंगे? that, t, h, a, t, that, तो इसको क्या लिखेंगे? that is a tree, that is a tree, मतलब वो एक पेर है, और यह पेर कहां है? बहुत दूर में हैं, जिसको हम लोग अपने hand से touch भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है? तो जो भी चीज जिसको हम लोग छूनी सकते हैं, जो हमारे बहुत पास नहीं होते हैं, जो हमसे दूर होते हैं, उसके साथ हम क्या use करते हैं? इसमें हम लोग क्या use करेंगे बच्चों, आप बताओ, जब यह देखो आप दूर में हैं ना यह लोग, तो लोग अगर दूर में हैं, कोई भी चीज जो हमसे दूर है, जिसको हम अपने hand से touch नहीं कर सकते हैं, उसके साथ हम डाट लगाते हैं, तो यह क्या लिखेंगे? टी, एच, ए, टी, डाट इस अ लोग, वह एक लोग है, लोग कितना है, एक है ना, एक ही लोग का पिक्चर आप देख रहे हो ना, एक ही है ना, तो इसलिए यहाँ पर लोग लिखे हैं हम लोग, और आपको एक बात और बताती हूं बच्चों, डाट या दिस, दोनों लगता है, मतलब की वन के लिए लगता है, not for many, वन के लिए, कोई भी चीज एक होता है ना, उसके साथ ही दिस लगता है, हाँ, बस एक बात या द रखना है, कोई भी चीज जो हमारे बहुत पास होता है, जिसको हम तच कर सकते हैं, उसके साथ दिस लगाते हैं, और जो यह क्या है पास में है कि दूर में इस वेरी फार ना बहुत दूर है तो इसको हम लोग टैच नहीं कर सकते हैं तो इसके साथ हम क्या लगाएंगे That is a kind वह एक पतंग है जो भी दूर में होता है उसके साथ हम लोग वह बोलते हैं वह एक पतंग है ठीक है? Now next number 5 में अगर मैं आपसे पूछेंगी What is that? तो आप क्या अंसर दोगे? क्या अंसर दोगे? यह दूर में है न हट तो यहां क्या राइट करेंगे? That है न? T-H-A-T That is a हट वह एक हट है मतलब कि यह जो हट है यह हम लोग से दूर है इसलिए हम लोग इसके साथ That लगा है Now next number 6 That is a ball यह जो बॉल है यह बहुत दूर है तो इसके साथ हम लोग क्या लगाएंगे बच्चो? That Very good तो यहां क्या राइट करेंगे? T-H-A-T That तो आपको आगया होगा समझ में कोई भी चीज जो हमसे बहुत दूर होता है जिसको हम टच नहीं कर सकते हैं उसके साथ हम ताट लगाते हैं यह देखो आप That is a ball वो एक ball है क्या है यह? वो एक ball है वो एक ball जो है वो बहुत दूर में है इसलिए हम लोग That is a ball बोलते हैं Now next No.7 में Dash is a table अब आप देखो What is that? यह table है ना? Table कहा है? दूर में है ना? आप देखो कितना दूर है ना? This में हम लोग यहाँ पर picture बनाते हैं दम पास में और that में हम लोग picture कहाँ बनाया है? दूर में बनाया है ना? तो जो भी जो भी चीज हमसे दूर होता है तो और एक होता है तो उसके साथ हम लोग that लगाते हैं तो यहाँ पर क्या write करेंगे? dash is a table है तो क्या write करेंगे? that dhati that is a t-a-b-l-e table वह एक table है ना नेक्स नमबर 8 में आएंगे dash is a top यह क्या है? top है ना? और यह top बहुत दूर है तो इसके साथ क्या लगाएंगे? that लगाएंगे ना? यहाँ write करेंगे t-h-a-t that is a top वह एक top है है ना? top क्या होता? toy होता है ना? और यह toy जो है एक top है तो इसलिए हम लोग हाप पर write भी किया है top और इसलिए यह क्योंकि दूर है तो इसके साथ हम लोग क्या लगाएं? that लगाएं okay children now next number 9 में dash is a mat अब आप देखो यह जो mat है mat को हिंद में क्या बोलते हैं? चटाई बोलते हैं ना? आप सब के घर पे होगा ना यह तो आप जो यह देख रहे हैं mat यह दूर में है यह भी दूर में है ना? यह picture यहाँ भी देखो दूर दिखाने के लिए मैंने इसको दूर में far में एकदम ड्रॉ किया है ताकि आपको समझ में आ जाए कि this और that कहां लगाते हैं? आप देखो that अगर यही picture जब मैंने this पढ़ाया था आप देखो यह बुक जो है बहुत फार है बहुत दूर है हमसे इसको हम लोग टाश भी नहीं कर सकते हैं तो फिर इसके साथ हम लोग क्या लगाएंगे? डाट लगाएंगे ना? और डाट के स्पेलिंग क्या होती है? टी एच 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 त डाट इस अ बुक क्या है यह? वो एक बुक है जो ऐसा बुक है जो दूर है जिसको हम लोग टाश नहीं कर सकते हैं तो बच्चो आपको समझ में आया होगा डाट हम उन चीजों के लिए लगाते हैं जो हमसे बहुत दूर है जिसको हम लोग अपने हांड से टाश नहीं कर सकते हैं तो बच्चो आज के लिए बस इतना ही ताट सॉल फर टुडे थैंक यू